Hello everyone, welcome to our YouTube preparation channel. दोस्तों, मैं रुबेल और मैं आज आप सबके सामने B.Ed entrance Assam university silchar जो 4th merit list आया उसके बाद आप लोग कैसे, अ, मतलब कह सकते admission लेंगे और कह सकते और कोई भी लिस्ट आएगा कि नहीं फिफ्थ लिस्ट, सो इसके बारे में भी बताऊंगा। और कुछ स्टूडेंट का कुछ क्वेरीज है वो भी मैं आज सबके सामने बता दूंगा। सो आप लोग पूरा वीडियो एंड तक देखना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और देखिए online classes शुरू हो गया for Assam direct recruitment exam 2023। अगर आप लोग online class join करना चाहते हैं तो आपको monthly fees 200 rupees पे करना होगा थ्रू upi यानी फ़ोनपे, जीपे या पेटीएम से। आ, किस नंबर पे पे करेंगे? 9101467653 इस नंबर पे पे करके इसका screenshot मेरे watsapp नंबर पे भेज देना। मेरा watsapp नंबर है 9101467653 जो कि सेम नंबर है। और देखिए अब B.Ed का जो 4th merit list आया उसमें मतलब कह सकते हैं बहुत सारे स्टूडेंट का मेरा फिर से हुआ। उसमें कह सकते हैं जो टीटी कॉलेज में भी हुआ और बाकी कॉलेज में भी हुआ। तो देखिए कुछ स्टूडेंट का ये भी इन्फॉर्मेशन है कैसे मतलब admission ले और कब तक मतलब लास्ट डेट है। सो देखिए आप लोग खोल के पीडीएफ खोल के भी देख सकते हो। सो इसका जो लास्ट डेट है देखिए ये नीचे दिया हुआ है, देखो last date of last date for admission of selected candidate will be up to 16/10/2023, यानी कह सकते हैं मंडे तक आप लोग ले सकते हो और आज भी जाके ले सकते हो इंस्टीट्यूशन पे। और देखिए लेने के लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, सब डॉक्यूमेंट लेके जाना आप लोग। उसके बाद ये वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद जिस कॉलेज पे या जिस इंस्टीट्यूट पे आप लोग जाओगे उधर से चालान देंगे। उसके बाद आप लोग बैंक से बैंक पे पे करके उसके बाद ये चालान जमा कर देना। सो, सब कैसे कह सकते हैं क्लास 10 से लेके पूरा आपका जो हायर क्वालिफिकेशन है उस तक मतलब कह सकते हैं सबका मार्कशीट सर्टिफिकेट ये सब दे देना। और देखो जो HSLC का एडमिट भी देना आप लोग। और देखिए आप लोग जाके ले लेना, क्योंकि अगर अभी नहीं लोगे तो क्या होगा, जिधर नहीं लिया आप लोगों ने दूसरे कॉलेज पे इसके बेसिस पे ले नहीं सकते हो, ठीक है। तो कुछ स्टूडेंट का ये भी मतलब क्वेश्चन था कि मतलब ये हम लोग अभी नहीं लेंगे इस कॉलेज में, ये कॉलेज दूर है या वैसा ही, लेकिन ये नहीं होगा। आप लोग अगर ये कॉलेज में नहीं लोगे तो इससे इसके मतलब आपका कैंडिडेचर कैंसिल हो जाएगा और मतलब बाद में दूसरे में अगर आता है तो ले लेंगे आप लोग। और देखिए 4th merit list जैसे आया उसके बाद कह सकते हैं कुछ स्टूडेंट नहीं लेंगे और किसका किसी का अगर मतलब मल्टीपल आ जाता है तो वो लोग नहीं लेंगे, तो कह सकते हैं 5th merit list आ जाएगा। सो 5th merit list कह सकते हैं मोस्ट प्रोबेबली अगर आए तो ट्यूसडे को आएगा। सो आप लोग मेरे साथ बने रहो, मैं आप सबको बताऊंगा सब कुछ। Thank you so much. इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और online class join कर लो। Thank you.